आतंकी समूहों की टूल किट, जयशंकर ने कहा। सोशल मीडिया मंच ने असामाजिक तत्वों को प्रभावशाली उपकरण बना डाला। पंजाब केसरी, नई दिल्ली। भारत ने असामाजिक तत्वों द्वारा एनक्रिप्टेड संदेश और क्रिप्टो करेंसी जैसी नई प्रौद्योगिकियों के संभावित दुरुपयोग को रोकने के लिए समन्वित वैश्विक प्रयास करने का शनिवार को आह्वान किया और आगाह किया कि सोशल मीडिया मंच आतंकवादी समूहों की टूलकिट में प्रभावशाली उपकरण बन गए हैं। दिल्ली में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यूएनएससी की आतंकवाद निरोधक समिति की विशेष बैठक को संबोधित करते हुए विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कहा कि आतंकवादी समूहों, उनके वैचारिक अनुयायियों और अकेले हमला करने वाले लोन वोल्फ लोगों ने इन नई प्रौद्योगिकियों तक पहुंच हासिल क्षमताएं बढ़ा ली हैं। जयशंकर ने स्पष्ट तौर पर पाकिस्तान के संदर्भ में यह भी कहा कि संयुक्त राष्ट्र की आतंकवाद रोधी प्रतिबंध व्यवस्था उन देशों को आगाह करने के लिए प्रभावी है। करके अपनी 26 बटा ग्यारह हमले में आतंकी प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल। जयशंकर ने आतंकी समूहों द्वारा नई एवं उभरती प्रौद्योगिकियों के दुरुपयोगों को रोकने के लिए आतंकवाद रोधी समिति में चर्चा करने का आह्वान किया। उन्होंने 26 बटा ग्यारह मुंबई हमले में आतंकी नेटवर्कों द्वारा प्रौद्योगिकी के इस्तेमाल का भी उल्लेख किया। उन्होंने कहा, हमारा अनुभव दिखाता है कि कैसे एक अच्छी तकनीक, वॉइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल का इस्तेमाल सीमा पार से बर्बर आतंकवादी हमले करने के लिए किया जा सकता है। विदेश मंत्री ने कहा, हाल ही में इन आतंकवादी समूहों ने सीमा पार से मादक पदार्थ तथा हथियारों की तस्करी करने तथा आतंकवादी हमले करने के लिए ड्रोन जैसे मानव रहित हवाई प्रणालियों का इस्तेमाल किया है। भारत की प्रतिबद्धता दोहराते हुए विदेश मंत्री ने यह भी ऐलान किया कि नई दिल्ली इस साल संयुक्त राष्ट्र trust fund for counter terrorism में पाँच लाख डॉलर का स्वैच्छिक योगदान देगा। जयशंकर ने कहा कि पिछले दो दशकों में तकनीकी नवाचार दुनिया के काम करने के तरीके में परिवर्तनकारी रहे हैं और वर्चुअल निजी नेटवर्क तथा एनक्रिप्टेड मैसेजिंग सेवाओं से लेकर आभासी मुद्राओं तक नई एवं उभरती प्रौद्योगिकियां आर्थिक और सामाजिक लाभों के लिए एक आशाजनक भविष्य की पेशकश कर रही हैं। उन्होंने कहा कि हालांकि जब बात आतंकवाद से संबंधित हो तो सिक्के का दूसरा पहलू भी सामने आता है। नई दिल्ली में यूएनएससी के काउंटर टेररिज्म कमेटी की बैठक में विदेश मंत्री एस जयशंकर और ब्रिटिश विदेश सचिव जेम्स क्लीवरली, जिन्होंने आतंकवाद को राज्य द्वारा वित्त पोषित उद्यम बना लिया है। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के सभी पंद्रह सदस्य देशों के प्रतिनिधि दिल्ली में हो रही इस बैठक के दूसरे दिन के सत्र में भाग ले रहे हैं। पहले दिन का सत्र मुंबई में आयोजित किया गया था। आतंकवाद का मुकाबला करने में।